जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज जुमा का दिन है और हमने जुमा के दिन तर्वियती और इसलाही सिल्सिला शुरू किया है अपने बच्चों की इसलाह के लिए उनकी तर्वियत के लिए आप सभी जानते हैं कि विदुष्टा कुछ दिनों में कुछ ऐसे वाकियात हुए हैं जिनकी वज़े से समाज ने फैली हुई कुछ बुराईया बिलकुल सामने आई हैं और जिसकी वज़े से कुछ ऐसे मामला नजर में आए हैं कि शोबे तद्रीस या शोबे तालीम भी उस और ये वाकियात मुझे आपको बताने की दरुवत नहीं है हम अपने तलबा की सेफटी के लिए उनके तहफुस के लिए बहतर से बहतर काम करने की कोशिश कर रहे हैं साथ ही साथ हम यह भी समझते हैं कि सिर्फ सेफटी ही काफी नहीं है बलके ऐसे मामलात में अखलाकी तर्वियत और दीनी उसलों की रहनुमाई में तलबा की और तमाम स्टेक होल्डर्स की जो स्कुनें से जुड़े हैं उनकी तर्वियत करना भी बहुत जरूरी काम है और इसी सिल्सले में आज जो जुमा का तर्वियती और इसलाही खुदबा है उसका मौज़ू हमने रखा है के खवातिन और बच्चें के साथ हुस्य सलूक और बहुसियत नौजवान और बहुसियत तलबा हमारी जिम्मेदारियां ये मुखतर खुदबा हमारे मौली में दिनियान मौलाना मुजीब الرह्मान खान रियाजी अभी आपके गोश्गजार करने वाले हैं मैं उम्मीद के तमाम तलबा बहुर सुनेंगे असातिजा इस दोरान में अपनी सारी सरगर्मिया मौकुफ रखें कि हम जो कुछ काम कर रहे हैं हमारे तलबा की हमारे असातिजा की तमाम स्टेक होल्डर्स की तर्भियत के लिए कर रहे हैं हम इस उम्मीद के साथ में कर रहे हैं कि हमारा कोई भी एक काम जो है वो हमारी नेकी में चुमार हो और हम उसकी मदस से उसके जरीए समाज में कुछ तब्दीलिया लाएं हम अपनी जिम्मेदारियों को बहुत भूदी अंजाम देने की कोशिश कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि जो कुछ शिखाया जाता है उस पर बहु करता है ये अल्ला ताला की तालीमात में से है हुदूर अकर्म स्लिल्लाओं की तालीमात में से और इसलिए हमने कुछ बाते आपके सामने पेश करनी है मुलाना मुझीब الرह्मान खान रियादी इस एहम मौदू पर जो बहुत जरूरी है चल्बा को समझना चाहिए कौन सी ब और रह्मत ल्लाही और बरकातु हुदू अल्हम्द लिल्ल्ही रब्लामीन वालाकिबत लिल्मत्तकीन वास्लात वास्लाम अला रसूलिह मुहम्मद वाली वास्भाब ही अज्माई अमा बाद अजीज तालबा असातजे कराम मुखलिमात सामईईन और सामियात आज अल्लह की तवफीक उसके हिसान से आप तमाम हदरात के सामने जिस मुदू परलब कुशाई का मुखा दिया गया है और मैं उसके लिए मुहतरम सब्बीर फारुखी सर हफिद गुल्ला का बीहत ममनून मशकूर हूँ कि आपने इस मुदू का इंदखाब फरमाया अल्लह की हबीब जनाब मुहम्म्मद रसुल्ला कि क्या तालिमात हैं इस ताल्लक से खवातीन के साथ हमारा कैसा सुलूक होना चाहिए खवातीन के साथ हमारा बरताओ कैसा होना चाहिए कि तमाम बातों की वजाहत अचादीश के अंदर अल्लह की हबीब सल्ला असल्लम ने फरमाई है आएम आप को हदर्दे सफिया रजिल्ला हुटाला नहाँ जो अजवाज मुतहरात में उनका शमार होता है अल्लह के हबीब जनाब मुहम्मद रसुल्ला असल्लम ने उनको उट पे सवार करना चाहा पर वो अपने ठिकने पन कोई से सवारी ना कर सकी अल्लह के हबीब जनाब मुहम्मद रसुल्ला असल्लम ने उनके लिए अपने भुतलों को खड़ा किया अम्मा सफिया अर्दिल्लाव टाला नहां आप सब्सक्राइब के घुटने पे खड़ी होके पूट भी सवारी करती है क्याई बेतरी सवारी और वो शख्सियात हम तमाम लोगों के लिए अबरत हैं दर्स हैं उसके अंदर सबख है कि अल्लाव के खड़ीब सब्सक्राइब किसक्दर ख़वातीर और उनका इहतराम करते थे आईए मैं आपको एक मौके पर अम्मा इश्र अर्दिल्लाव टाला नहां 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 को किस ऐसे कलिमात जो उनके शान में गुस्ताखी सम्मी जाती थी अपनी जबाँ से कह दिया अल्लाव के खड़ीब जनाब मुहम्मद रसुल्लाव ने फर्माया आई आई शान तुम ऐसे कलिमात के भी है कि अगर उन कलिमात को उन गुस्तवू को अगर दरिया दिनना डाल गया जाए तो दरिया का पानी बहुत ही ज़ादा कलवा हो जाएगा लेहादा एक दूसरे का इहतराम बहुत जरूरी है अल्लाव के हभीब जनाब मुहम्मद रसुल्लाव अल्लाव सेल्म की यह आई लिस नगी थी अपने अजवाज के तालुक से अपने घरवालियों के तालुक से आये देखते हैं कि इसलाम से कबल जमान जाहियत में खवातीन के साथ बच्चियों के साथ कैसा सुलूक होता था सुनने दार्वी के अंदर एक रिवायत आती है कि यह शख्स अल्लाव के हभीब जनाब मुहम्मद रसुल्लाव सुनने जाहियत में सुनने जनाब मुहम्मद भीब अपनी बच्ची को दर्गौर कर दिया है जिन्दा गफन कर दिया है एक बच्ची जमस क्यों में इसको धखेना जा ายता ता उस बच्ची के अलफ़ाद आइभी मेरे काने में बुश्ते है या बताए आए मेरे अब्बू हमने कोंची गलबी कर दी है चुनाएंचे अल्लह की हबीब जनाब मुहम्मद रसुल्ला अखला सल्म इन कलिमात को सहाभी के उन वाकियात को सुन कर दे इसकदर रोए इसकदर रोए कि आपके दारी मुबार्थतर हो गए आपने फर्माया कि अब बच्चियों को जिन्दा दरगोर करना पतान हराब है सिर्क अक्बर है और तमाम जाहियत की तमाम बातों को अल्लह सुछानु वटाला ने इसलाम लाने के बाद उनको माद फर्मा दिया है आईए मैं आपके लेके चलता हूँ अहद फारूखी में हदर के अमर में खताब रजिल्लह पाला नहों मनीरा में हुक्मरा मनते हैं मुसल्मान के खलिफा मनते हैं हदर के अमर मियास रजिल्लह पाला नहों निसर से मेतर भेजा पासिद को भेजा कहा कि आयमिन उमिन खलिफतल मुस्लिमीन मिस्र के लोग दर्याव नील में लर्कियों को दुनंगी तरह बनागे समार कर दर्याव को भेड करते हैं दर्याव को चला देते हैं क्या ख्याल है मिस्र वाले आप भी उस अमल को अंजान देने के लिए तैयार है आप भी क्या रहा है चुनांचे हदार्त अमीर वमिनीन खरीकद मुस्लीमीन सिदना अमरी में खत्ताब लिला उताव अरहान हो कासित ब्हाथं ने दर्म कि वेलते हैं कहते हैं जाना है इНе ओन लेगार्त आमरी में आद्याय को बेड़ेना उनको बता देना तेना अहदय जाहियत की तमाम बातों के इसलाम मेंसूख करता है और यहां पर इस तरह कोई हरकत नहीं की जाएगी अगर तो अमने में खताब से लिए लिए गए उस लेदर को हमरी बन्यास ने लियागे दर्या में डाल दिया और कहा कि आए दर्या अगर तो अपनी मर्दी के बहती है तो मत बहुत तोरे बहनी के गदान नरूँ नहीं है अगर तो अल्लह के खुशे बहती है तो बहुत चुनाँशे आज तक दर्या रवादमाए अलगर बताने के मकसद यह कि इसलाम इन तमाम बातों वो जहिए दिया बातों पो रड़न करता है नहादा अल्य हदी जनाम ने तरिकेसे अंगी तर्ब्यत करता है तालिब तर्ब्यत से सर्फरास करता है और वक्त आने पर बेहतरी और अच्छा मौनासिब जिस्ता पैद दरता है लड़की की शादी कर देता है तो वो शखस और मैं क्यामत के दिल इन दो हुलियों के मानी होंगे अल्लाहु अक्बर इतनी बड़ी फदीलत है एक सहाबी खड़े हुए कहने लगे लगे रसुष आसलाम हमारे पास इन दो बेटी हैं तो आपने फरमाया दो की भी वही कैसित होगी उसके भी जिल्ड मेलेगा एक सहाबी कर देगी है लगे खड़े है हमारे बहुत दो एकी बेटी है आपने फरमाया कि अगर बेटी को तुम ने बेटरी है किसे तालिम और तर्बित या नश्यूमा पराई भी खाई और तर्बित की तमाम दुन उसके अंदर पाई जाते है यकीन जानी है तुम भी मेरे साथ जन्नत में होगे इसलाम ने खवातीन के दालिक से बच्चों के दालिक से जो रहनुमाई की है हम तमाम लोगों की ये मुस्तरगा दिम्मेदारी है कि खवातीन के अइस्थ करें खवातीन के साथ बेहतरी सुलूप करें खवातीन के साथ कभीरी को नागेबा नारवा किनमाथ से उनको लब बारे उनको बहत्रीन अलकाफ सिर्वादे वही खाबून जो कभी मा होती है तो मां का मकाम क्या है कि मां उसके इताबादारी कर गए उसके फर्मादारी कर गए उसका कहना मार कर गए हम जन्न के निस्टिक बन सकते हैं अगर वो बहन है तो बहन के का मकाम है अगर बहन वो हैसियत है जो है बहन लूह सुभाण रुटाल है दो लिगार में लुमुनी के लुए मुसल्मानों के लुए एक तुभा, एक गिफट है अगर वो बीरी है कि यकीना दीवी बन गए अगर जिस नहीं गजारती है तो पेखंबर इसलाम जनाब मुहम्मद रसुल्लाग असल्म ने फर्माया कि अगर कोई यौरत अगर कोई खातौन पांच वक्त की नमाद पहले और अपने शहर भी वाताद बालहा तो सामत से रहा अपने शहर भी इताथ कर ले पांच वक्त की नमाद पहले और हमदान के रोगे रख ले वो खातौन जन्नत के जिस तरवादे में से दाखिल होना चाहे दाखिल हो सकती है यहादा यह मकाम है यह फदिलत अहादिश के अंदर बेहन की गई है यहादा हम तमाद इनों की तालबा की इस्टूड़ाइन की और आम नास की यह दिन्मदार बन्दी है कि हम उनके साथ जिनसी तशब्द जो आए दिन रूनमा होते है आए दिन इस तरह के वाकियात ना खुशगवार सुने तो मिलते है इससे बाद आने की जरूत है उनका मकाम जो है बलंद है अल्लह सुछानु वटाला ने फर्माया कि मर्द और उर्तों पर हाकिम है मगर कर तक जब तक वो और्त आउरत जो है अपने खाने की यदाद और फर्मा बरदार ही करती है आउरत जो है कोई खिलाब और शरा कोई यह अबल नहीं करती है तक एमर्द की हाकिमियत और वामियत उसके बर बरकरार हैती है अजएर तलबा हमें अपने घर की इसलाह करनी चाहिए हमें अपने घर में अपने जबान के सही इस्तमार करना चाहिए हम अपनी जबान से अपने मा की, बहन की और बिगर खवातीन की अपने पासपोस की सब्सक्राइब करनी चाहिए सब्सक्राइब करना चाहिए यह हमारी मौल्मात हैं हमें हर हाद में इनकी अज्जद, इनके हितनाम, इनके तकब्स बाकी रखना है, इनकी दौाइं लेनी है, और आजकर तल्बा के अंदर इस ख़दर असातजा की नाफर्मानी पाई जाती है, आज अज़ित तल्बा याद रखो, आपके अंदर जो नाफर्मानी है, वो नाफर लिए लिए बिए खासारा उठा सकते हैं और आखर दिर भी कसारा उठा सकते हैं लिहादा ज़रुत इस बात मैं कि ए बाइचा सक्ट है किसी के साथ ना देवाफ सुल्ब ने एक किया जाये जो अपने लिए रुस्वाई श्रम स्वारी कि बाइस बने लिए स्कूल है स्कूल के कवानिन जवादी थे उनको जो है मद्बे में नदर रखते हुए स्कूल के चिहाद दिवारी में रहतर तालीम तालीम हासिल करना है तालीम हासिल करना है तालीम के जो असूल है स्कूल में उसकर अमल करना है अज़ित तल्बा हम अपनी जिन्दगी को मुन आपके अंदर इहसास होना जाये काश्च में होता उन्हेरा सबग नहीं छोड़ता आपके अंदर शर्मिन मजी आनी चाहिए अज़र तर्बा अल्लह से जरूब और तमाम लों की इज़त इहतराम की निगाहों से देखो असातजा की कौतान जो है ना फर्माई ना की जाए वही असातजाब आपको जो है बुलंदी के मकाम बले के जाना चाहते है और आपके अंदर इस तरह की बाते जो मुआशरे के अंदर कोई आदम इसको बरदास ने कह सकता है यहादा अल्लह से दुआ करते है ने मिलजू कर हम धूआ कर ले कि अल्लह सुभानों वटाला हमारी खवाती। को हमारी बहनों को हमारी बेपियों को उनकी आज़्जद आदू की हिफादत करना अल्लह हम सेब को तव्फीग दा फरमाए और हम जिस मकसद दे नहाते है अल्ला कामिया भी अता फरमाए आमीन वा आखर दावाना अल्हम्दिल्ल्ह बिला आलमीन वस्सलाम अलैकुम वर्हमतुल्ही और बारता आपो खुशुषण मुल्मात के तालुक से तल्बा की जिम्मेदारियां क्या हो इस पर खिताब फरमाया मैं उम्मिद करूँगा कि हमारा जो रवया है हमारी मुल्मात के साथ में खुशुषण मुल्मात के साथ में कि वो आपकी वालिदा के दरजे और वालिदा के मकाम पर है और मा का मकाम क्या होता है इस से वाकिफ करवाने की उन्होंने मौलाना ने कोशिश की मैं उम्मिद करूँ का कि, तमाम तलबा जस तरह से अपने वालदین का हितराम करते हैं बिल्कुल उसी तरह से मौलमीन और मौलमात का अहितराम करेंगे नहें अपने वालिद और वालदा के मकाम पर रखते होज उनकी हर बात पर जो है उनकी ताजीम करेंगे उनकी फर्माबरदारी करेंगे तोंकि वो आपको उस मकाम पर पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं जो सबसे आला और बहतरीन मकाम है तरकी की वो मंजिल है यहां पर आपकी जिन्दगी में खुशाली होगी तामियाबी होगी बत्तमीजी और बद अखलाकी से परहिस करें छोटे बच्चों के साथ में बेहतरी सिलूप करने की कोशिश करें ये बलों की जिम्मेदारी है कि वे छोड़े बच्चों के साथ में महबत शफकत कर रविया रखे किसी भी तरह कि कोई खलत बरताओ ना करे आपस में एक दूसरे के साथ में महबत और उनसियत के साथ में रहे शफकत के साथ में रहे ये तमाम लोगों की जिम्मदारी है ऐसा करके ही हम समाच को माशरे को बहतर बना सकते हैं रहने के काबिल बना सकते हैं मैं उम्मिद करूंगा कि जो बातें आपको रोजाना अखलाकी तरभियत के मकस्फ से सिखाई जा रही हैं उस पर आप अमल करेंगे दूसरों से भी इस पर अमल करने की जो है वो दावत देंगे उने भी कि वो इस पर अमल करें और हमारा ये समाज बहतर बनेगा इस तरह के जो वाकियात रूनिमा होते रहते हैं उनसे हम बचेंगे और समाज ने खवातीन का बच्चों का इहत्राम बढ़ेगा साथ इसाथ समाज रहने के काबिल बनेगा ये मैं इम्मीद करूंगा और ये उसी सुरत में है जब आप रोजाना की बातों को सिफ सुनेंगे नहीं बलके उन पर अमल करेंगे रास्ते से जाते वक्त भी रास्ते से आते वक्त भी आप अपनी नजरे नीची रखेंगे बाद बाद में खवातीन के लिए जिनने माँ बहन और अवारी दीजर खवातीन शामिल है उनके लिए बुरे अलफाज के इस्तिमाल नहीं करेंगे क्योंकि आप ऐसा करके अपनी तरवियत का अक्स पेश करते हैं अपनी जो कुछ जो आपको सिखाया जा रहा है वो पेश करते हैं और इसकूल में आपको यकीनी तोरफे अच्छी बाते सिखायी जा रही है तो इसलिए आप अपने घर का अक्स नहां पर न पेश करें समाज का पेश करें बल्के समाज के सामने एक अच्छे तालिबें के रूप में अच्छे इंसान के रूप में आप अपनी जो है शबी को पेश करने की कोशिश करें अल्ला हाफिज नासिर